Welcome to wrestling champion youtube channel इस एडरीमी मेंह बात करेंगे जॉहन सीना के बारे में मतलब जॉहन सिना के नई के बारे में बात करेंगे और भात करेंगे प्रेंट dgesetzt with the background announcement आपकर से ङुइन सिखले के बारे में आपको पता ही कि शॉप्र शोडन के एक हमें Triple H vs The Undertaker का match देखने को मिलेगा और इस match का unique concept यह है कि हमें Triple H एक कोनर में देखने को मिलेंगे Sean Michael और The Undertaker के कोनर में देखने को मिलेंगे Kane तो इसमें huge segment की बात यह है कि Super Showdown जो event है वो है 6 October को और जो Super Showdown से पहले वाली row है वो होने वाली है 1 October को और इस row के एपिसोड के लिए Sean Michael को book किया जा रहा है जी हंड़ोली एरिपटाइस कर रही Sean Michael को इस row के एपिसोड के लिए row मतलब जो Super Showdown से पहली वाली row है तो भी आपने यह news सुनी तो आपके मन में क्या है तो अब यह सी बात है कि पहले वाली दिखाना चाहती है इस row में एक बहुत बड़ा सेग्मेंट जो होगा ड्रिपल आप शॉन माइकल और दिए अंड़ टैकर और केन के बीच क्योंकि इस सेग्मेंट से Super Showdown में होने वाले यह मैच में थोड़ी हीड डले मतलब फैंज इस मैच को देखने के लिए और भी एक्साइटल हो जाएं इस मैच को हीट अप करने की कोई भी कसर नहीं चोड़ रही और चोड़े भी क्यों यह मैच लास्ट टाइम एवर मैच है और यह मैच होने वाला है उस इवेंट का में इवेंट मैच तो इतनी हीट अप इस मैच के लिए बनती है इन शॉट हमें सूपर शॉटन से पहले वाली रॉम एक बड़ा दमागा देखने को मिलेगा इन चार सूपर स्थार्स के बीच तो बात करते हैं रेमर स्थी और डर्ली के लाइवेंट क्राउन जोएल के बारे में तो यह दो नुमबर को तो इसके लिटर पीडर नुचल ने बताया है कि रेमर स्थी और डर्न क्राउन जोएल से पहले तो करही लेंगे यह पीडर नुचल का यह मानना है कि डर्ली यहां पर प्लान कर रही है लिए में स्थीडियो के मैसिंज के लाइवेंट के लिए और वह भी क्राउन जोएल में जिसका नाम से चैन गाई और इस इवेंट से पहले जोएल ने अपने कई बॉड़ी की पिच्छे ने शोशल मीडिया पर पब्लिश की थी और सबी फैंस ने उन फोटो को बहुत ही पसंद किया था तो अगर हम बात करें अभी की तो अभी ही जोएल सिना ने अपने एक और और यह फोटो है कि जौन सिना जिम में खड़े हैं बॉक्सिंग के गलवस पहन कर मतलब यह काफी यूनिक स्टाइल है जौन सिना का यूनिक मतलब डॉली फैंस ने पहले मुझे लगता है कभी जौन सिना को विद बॉक्सिंग गलवस के साथ नहीं देखा होगा और यहां अब इंड्रस्टिंग बात यह है कि जौन सिना भी ध्यान दे रहें अपनी फिजिक्स पर मंदर वह अपनी बॉडी को मेंटेन करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं अभी तो हम जो कि मेंटर के बदाए कि आपको जौन सिना कि यह फिजिक्स कैसे लगी तो यदि आज की वीड हुआ